Join our Telegram channel for free winning teams, free giveaways, exciting offers and last moment updates. Telegram channel joining link is in description box.
नमस्कार दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडिया और न्यूजीलैंड के बीच में होने वाले ICC men's T twenty world cup के इस मैच के बारे में। देखो ये वाला जो मैच है ना यार, ये काफी बड़ा मैच है, काफी ज्यादा रोमांचक मैच है। कुछ लोग तो इसे बोल रहे हैं वर्चुअल क्वार्टर फाइनल के नाम से भी बुला रहे हैं, और देखा जाए तो ये है भी वर्चुअल क्वार्टर फाइनल, क्योंकि जो भी टीम ये वाला मैच हार जाएगी ना, उसके ऐसे मान लो कि सेमीफाइनल के जो चांसेज है ना, जो क्वालिफाई करने के चांसेज है ना, वो एक तरीके से खत्म हो जाएंगे, क्योंकि दोनों ही टीम, चाहे वो इंडिया हो चाहे वो न्यूजीलैंड हो, ऑलरेडी इस सीजन में एक एक मैच हार के आ रही हैं और दोनों के दोनों पाकिस्तान से हार के आ रही हैं। खैर देखते हैं यार इस मैच में क्या होता है। बाकी अपना तो पूरा सपोर्ट ऑफकोर्स इंडिया को ही रहेगा, दिलो जान से सपोर्ट करेंगे। बाकी देखते हैं इस मैच में क्या होता है। अब देखो आगे इस वीडियो में मैं आपको बता दूं कि इस मैच को डिटेल में अपन कवर करेंगे, सारे स्टेट्स और सारी एनालिसिस अपन आराम से कवर करेंगे। बहुत ज़्यादा मैं आपके लिए लेके आया हूँ क्योंकि ऑफकोर्स बड़ा मैच है, इसमें कोई भी रिस्क नहीं ले सकते। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपको ऐसे ही स्टेट्स और एनालिसिस पूरी डिटेल के साथ सारे वीडियोज लाइफ टाइम के लिए, साथ ही साथ अपने जो टीम होती है स्मॉल लीग की, चाहे वो ग्रैंड लीग की हो, वो भी एकदम फ्री में आपको लाइफ टाइम के लिए चाहिए तो आपको कुछ नहीं करना, आपको करना है अपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब अगर अभी तक नहीं किया हो, और बेल आइकन जो बगल में आ रहा होगा उसको जरूर से दबा लेना, ताकि जितने भी अपडेट मैं आप लोगों के लिए पोस्ट करूं अपने यूट्यूब चैनल पर वो सारी अपडेट आप तक पहुंचती रहे, ठीक है। तो ये काम अगर अभी तक नहीं किया हो तो यार ये काम आपको जरूर से कर लेना। अपने साथ ऑलरेडी तीन लाख से भी ज़्यादा यूजर जुड़े हुए हैं, तो मतलब ऑफकोर्स उनको रिजल्ट मिलता है तभी वो जुड़े हुए हैं। खैर देखो दोस्तों बात करते हैं हम इस मैच के बारे में। तो यार आगे इस वीडियो में देखो सबसे पहले तो अपन बात करेंगे Pitch Report के बारे में। काफी इंपॉर्टेंट होती है Pitch Report, खास करके इस वाले मैच में रहेगी, उसके बारे में आगे बात करेंगे, ठीक है। उसके अलावा टीम न्यूज की बात करेंगे, कुछ रिकॉर्ड्स देखेंगे, प्लेयर के रिकॉर्ड काफी खतरनाक है, प्लेयर बैटल देखेंगे, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। हेड टू हेड रिकॉर्ड वगैरह देख लेंगे टीम के, और मैं आपको अपनी प्लेइंग इलेवन दिखा दूंगा, प्लेइंग इलेवन के सारे रिकॉर्ड दिखा दूंगा, और आखिर में मैं आपको अपनी डेमो टीम भी बना के दिखाऊंगा। इस मैच की कुछ दो तीन डेमो टीम मैं आपको बना के दिखाऊंगा, जिससे आपको आइडिया लग जाएगा कि भाई इस मैच में आपको कौन सी टीम लगा के उतरना है। लेकिन मैं आपको बता दूं ये जो डेमो टीम रहेंगी ये सिर्फ डेमो टीम ही रहेंगी, ये फाइनल टीम नहीं रहेंगी मेरे भाई, क्योंकि फाइनल टीम आपको मिलती है टॉस के बाद। टॉस नहीं हो जाता तब तक अपने पास अपडेट आती रहती है, ठीक है। तो टॉस के बाद अपनी जो फाइनल टीम है वो आपको प्रोवाइड करवाई जाएगी हमारे टेलीग्राम चैनल Fantasy Support पर। अगर आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया हो तो इसकी ज्वाइनिंग लिंक देखो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी। हमारे साथ दोस्तों टेलीग्राम चैनल पर ऑलरेडी दो लाख से भी ज्यादा लोग हमसे जुड़े हुए हैं और डेली हमारी टीम्स का फ्री में फायदा उठा के अच्छी खासी विनिंग करना है। आज आपके लिए ऑलरेडी वहां पर एक लाख का गिव अवे पोस्ट कर दिया, उस गिव अवे का भी फ्री में फायदा उठा सकते हो। टेलीग्राम चैनल की दोस्तों जो ज्वाइनिंग लिंक है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी। बात कर लेते हैं दोस्तों हम इस मैच के वेन्यू के बारे में। तो यार ये वाला जो वेन्यू है ये रहेगा दुबई इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम। इसीलिए मैं बोल रहा था ये वाला जो Pitch Report है इसकी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी, खास करके जब, क्योंकि ये वाला जो मैच है ये एक नाइट गेम है, इवनिंग में स्टार्ट होगा सेवन थर्टी पी एम पर, और उसकी वजह से इस पर्टिकुलर मैदान में, दुबई के मैदान में तो मैंने आपको बता रखा है यार ड्यू फैक्टर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, काफ़ी भयंकर रोल प्ले करता है, और कैसे करता है उसके बारे में आपको आगे वीडियो में पता लग जाएगा। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों इस मैदान की। तो क्या कहानी रही है, देखो बड़ा मैदान है, इसकी बाउंड्री जो है बड़ी है, मतलब कि ज़्यादा बड़ा स्कोर करना कोई पॉसिबल बात नहीं है, कोई आसान बात नहीं है, ठीक है। यहाँ पर अगर मैं आपको बताऊं तो एवरेज स्कोर इस मैच का मेरे को 140 के समथिंग देखने को मिल जाना चाहिए, 140 150 मैक्सिमम इतना ही जाएगा, उससे ज़्यादा जाना पॉसिबल कम है, ठीक है। और दोस्तों अब बात करते हैं ड्यू फैक्टर की, किस तरीके से काम करता है। तो ऑलरेडी मैं आपको बताऊं इस सीजन में इस मैदान में टोटल सिक्स मैच खेले जा चुके हैं, ठीक है। और इन सिक्स में से सिक्स टाइम्स उस टीम ने विन किया है जिसने टॉस के बाद पहले बॉलिंग की है। पहले बॉलिंग करो, टॉस जीतो, बॉलिंग करो, मैच जीतो, कुछ ऐसा ऐसा सीन इस मैदान का हो रहा है। अब ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि सेकंड इनिंग में बॉल करते टाइम आ जाती है ड्यू काम में, ड्यू काम में आ जाती है, इसका मतलब है कि बॉलिंग अच्छी नहीं हो पाती, और बॉलिंग अच्छी नहीं हो पाती इसका मतलब है कि बैट्समैन आराम से शॉट घुमा के जो रन है उसे चेस कर सकते हैं। अब बात यह है कि यार अपने कप्तान विराट कोहली की जो टॉस के साथ है वो किस्मत थोड़ी खराब है, तो यार देखो इस मैच में उस किस्मत को पलटना होगा, नहीं तो न्यूजीलैंड कोई आसान टीम नहीं है बीट करने के लिए। न्यूजीलैंड आराम से हरा सकती है इंडिया को, बहुत बार हराया भी है। पिछले मैच में इंडिया के मैच में वही हुआ था कि इंडिया जो है वो टॉस हार गई थी और उसी की वजह से उनको मैच भी कोस्ट करा। अगर इंडिया टॉस जीत जाती तो फिर कहानी अलग हो जाती। अच्छा दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यार मैं आपको एक चीज़ ज़रूर बताना चाहूँगा कि देखो मैं आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ, मेरे को अच्छा लग रहा है, आपको भी इन्फॉर्मेशन मिल रही है, मैं आपको टीम भी प्रोवाइड करवा रहा हूँ, गिव अवे भी प्रोवाइड करवा रहा हूँ। तो अगर आपको देखो इतना सारा एफर्ट मेरा पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, अगर नहीं आ रहा हो तो कोई बात नहीं, डिसलाइक कर देना, उसमें भी मेरे को कोई दिक्कत नहीं है। मेरे को सिर्फ एक फीडबैक से मतलब है जो आपका मेरे को मिल जाना चाहिए कि क्या क्या अपन इंप्रूवमेंट वगैरह कर सकते हैं, ठीक है। तो पसंद आ रहा हो लाइक कर देना, नहीं आ रहा हो डिसलाइक कर देना, लेकिन कुछ ना कुछ करके जाना। मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आए, इसलिए आपके लिए इस वीडियो पर फाइव थाउजेंड लाइक्स का लाइक टारगेट भी रखा है। अगर कंप्लीट करोगे अच्छा लगेगा, अगर नहीं करोगे कोई दिक्कत नहीं है, वीडियो को डिसलाइक कर देना आप, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों हम टीम न्यूज के बारे में, लेकिन उससे पहले यार आपका इस टीम का रिकॉर्ड जानना जरूरी है, ठीक है। मैंने आपको बताया कि चाहे इंडिया हो चाहे न्यूजीलैंड हो, दोनों के दोनों पाकिस्तान के खिलाफ एक एक मैच खेल चुके हैं और दोनों के दोनों पाकिस्तान के खिलाफ हार चुके हैं। अब जब ये दोनों बड़ी टीम एक एक मैच हार चुकी हैं और जैसा कि आपको पता है कि इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के सीजन में हर टीम को पाँच पाँच मौके दिए जाते हैं, पाँच में से मिनिमम चार मैच तो इनको जीतने ही है, नहीं तो फिर वही बात है कि जो सेमीफाइनल के चांसेस है वो कम हो जाते हैं, ठीक है। ऐसा ही कुछ सीन है। तो अब इंडिया को बचे कुछ मैच जीतना जरूरी है। अगले दो मैच तो है स्कॉटलैंड और नामीबिया के अगेंस्ट, एक अफगानिस्तान के अगेंस्ट और एक है ये न्यूजीलैंड के अगेंस्ट। आगे वाली टीम्स को अपन संभाल सकते हैं, अफगानिस्तान वाले में थोड़ी दिक्कत आ सकती है लेकिन संभाल सकते हैं, लेकिन न्यूजीलैंड के खिलाफ ये वाला मैच जीतना इंडिया के लिए काफी जरूरी है। और सेम कंडीशन जाती है न्यूजीलैंड के लिए। मैं तो चलो इंडियन हूँ इसलिए इंडिया को सपोर्ट कर रहा हूँ, बाकी न्यूजीलैंड के लिए भी सेम कंडीशन है, ये भी हार चुके हैं, इनको भी ये मैच जीतना काफी ज्यादा जरूरी है। दोस्तों अगर मैं इन दोनों टीम्स के रिकॉर्ड की बात करूं तो देखो सबसे पहली बात तो बात करते हैं टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में, ठीक है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में इंडिया ने न्यूजीलैंड को आज तक नहीं हराया, मतलब कि वहां पर तो रहा है न्यूजीलैंड का पलड़ा भारी, लेकिन चीजें बदल सकती है भाई, कई चीजें पहली बार हो रही है इस टूर्नामेंट में। पाकिस्तान ने भी तो पहली बार हराया है ना इंडिया को, वैसा ही मतलब कई चीजें हो रही हैं पहली बार, तो यहाँ पर भी क्या पता पासा पलट जाए। हालांकि मैं आपको एक चीज और बता दूं, अगर मैं इनके बात करूं हेड टू हेड रिकॉर्ड की, तो पिछला जो हेड टू हेड मैच इनके बीच में हुआ था टी ट्वेंटी इंटरनेशनल का, वो खेला गया था जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी, यानी कि जनवरी 2020 में उस बात को हो गया है काफ़ी टाइम, काफ़ी टाइम हो गया है ना, लगभग दो साल होने को आए। लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूं उस टाइम पर इन दोनों टीम्स के बीच में टोटल पांच मैच खेले गए थे टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के, और ये पांचों के पांचों मैच खेले गए थे न्यूजीलैंड के अंदर। और इस मैच का रिकॉर्ड मैं आपको बता दूं कि पांच मैच में से तीन मैच तो जीते थे इंडिया, इंडियन टीम ने, और जो बचे हुए दो मैच थे वो हो गए थे टाई। तो मतलब कि यहाँ पर न्यूजीलैंड को तो जीतने नहीं दिया था, और न्यूजीलैंड के घर में घुसकर अगर टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में इतनी अच्छी परफॉर्मेंस इंडियन टीम कर सकती है, मतलब कि यहाँ पर दुबई में जहाँ पर उन्हें एक्सपीरियंस हो गया क्योंकि आईपीएल भी पूरा यहीं पर खेला है, तो यहाँ पर वो अच्छी परफॉर्मेंस कर सकते हैं। देखो अच्छा यार दोस्तों, मैं टीम न्यूज़ बता रहा था तो आपको बताना भूल गया। सबसे पहली बात तो देखो, अगर मैं बात करूँ दोनों टीम में, चाहे वो इंडिया हो चाहे न्यूजीलैंड हो, मेरे को नहीं लगता कि प्लेइंग इलेवन में कोई भी चेंज होगा, ठीक है। हालांकि अगर करना चाहें, अगर बोल रहा हूँ करना चाहें, तो थोड़े बहुत चांसेज ये है कि इंडिया की टीम में जो भुवनेश्वर कुमार है ना, उनको हटाया जा सकता है और शार्दुल ठाकुर को खिलाया जा सकता है, कुछ ऐसा चेंज हो सकता है। या फिर देखो, मेरे को नहीं लगता हार्दिक पांड्या को तो हटाएंगे। हार्दिक पांड्या अभी आउट ऑफ फॉर्म जरूर है, लेकिन विराट कोहली का उनके ऊपर कॉन्फिडेंस है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी यही बोला है कि हार्दिक पांड्या तैयार हैं, तो मतलब मेरे को नहीं लगता हार्दिक पांड्या तो हटने वाले हैं। वहीं अगर दोस्तों मैं बात करूं न्यूजीलैंड की, तो न्यूजीलैंड की टीम में आपने पिछले मैच में देखा होगा कि मार्टिन गप्टिल ने जो है थोड़ी सी इंजरी हो गई थी, उसकी वजह से फील्डिंग में ये पार्ट नहीं ले पाए थे। अब देखते हैं यार मार्टिन गुप्टिल रिकवर हो गए होंगे, वैसे केन विलियमसन ने बोला है कि रिकवर हो चुके हैं, एकदम फिट है, तो देखते हैं ये भी पार्ट लेंगे मेरे को लगता है प्लेइंग इलेवन में, इसलिए मैंने बोला कि कोई भी चेंजेस I don't think होंगे। अच्छा दोस्तों, जितनी भी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको बता दी है और आगे बताऊंगा उसका यूज आप कर सकते हो माई इलेवन सर्कल पर अपनी टीम बनाने के लिए। माई इलेवन सर्कल की दोस्तों जो डाउनलोड लिंक है वो मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दे रखी है। उस लिंक से जब आप डाउनलोड करोगे तो आपको मिलेगा पंद्रह सौ रुपए तक का साइन अप बोनस। साथ ही साथ दोस्तों जब आप माई इलेवन सर्कल पर फर्स्ट टाइम डिपॉजिट करोगे तो आपको मिलेगा ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात जो ये है कि आज है इंडिया का मैच। इंडिया के मैच में माई इलेवन सर्कल पर चलता है स्पेशल ऑफर, राजू भाई वाली स्कीम याद है ना कि आपको मान लो हजार रुपए का प्रॉफिट हो रहा है इस मैच में, लेकिन अगर इंडिया वो वाला मैच जीत जाती है प्रॉफिट डबल, मतलब समझ रहे हो आपका हजार रुपए का प्रॉफिट हो रहा है तो कंपनी आपको दो हजार रुपए देगी, मतलब हजार रुपए और एक्स्ट्रा करके देगी अगर इंडिया जीत जाती है। ये वाली स्कीम गजब है, इंडिया को सपोर्ट करो और ये वाला काम भी करो। तो यार माई इलेवन सर्कल के दोस्तों डाउनलोड लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी, एक बार ट्राई करना है ना, मजा आएगा। अभी दोस्तों हम बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर रिकॉर्ड के बारे में, और ध्यान रखना ये प्लेयर के रिकॉर्ड हैं, आगे मैं आपको प्लेयर बैटल बताऊंगा। इन दोनों चीज़ को मिक्स मत करना क्योंकि दोनों चीज़ें काफ़ी ज़्यादा अलग हैं, ठीक है। सबसे पहले अगर हम बात करें प्लेयर रिकॉर्ड में तो सबसे ऊपर जो नाम आ जाता है वो आ जाता है रोहित शर्मा का, हिटमैन का नाम आ जाता है। हालांकि पिछले मैच में पाकिस्तान के अगेंस्ट अच्छी परफॉर्मेंस नहीं की, लेकिन न्यूजीलैंड के अगेंस्ट टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में इन्होंने जो थर्टीन मैच खेले हैं, तेरह मैच खेले हैं, जिसमें इन्होंने टोटल अगर मैं बात करूँ तो थ्री थर्टी एट रन बनाए हैं, जो कि काफ़ी ठीक है, उतने ज़्यादा भी नहीं है लेकिन ठीक है। इनका बैटिंग एवरेज अगर मैं बात करूँ न्यूजीलैंड के अगेंस्ट तो वो रहता है थर्टी पॉइंट सेवन के समथिंग का, और इनकी जो स्ट्राइक रेट रहती है न्यूजीलैंड के अगेंस्ट बैटिंग करते टाइम वो रहती है वन थर्टी एट के, मतलब कि उतने ज़्यादा इंप्रेसिव आंकड़े भी नहीं है लेकिन उतने ज़्यादा खराब आंकड़े भी नहीं है। रोहित शर्मा भी ओपनिंग करेंगे तो पावर प्ले का फायदा उठा सकते हैं। नंबर दो पर अगर दोस्तों मैं बात करूं तो फिर आ जाते हैं न्यूजीलैंड के कप्तान केन विलियमसन, ठीक है। केन विलियमसन का अगर मैं भारत के अगेंस्ट रिकॉर्ड की बात करूं तो टोटल ग्यारह मैच इन्होंने खेले हैं टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के, जिसमें इन्होंने बनाए हैं थ्री ट्वेंटी फाइव रन। तो यहाँ पर देखो थोड़ा तो फर्क आपको दिख रहा होगा कि दो मैच ज़्यादा खेले रोहित शर्मा ने, लेकिन बनाए हैं सिर्फ तेरह रन ज़्यादा। तो मतलब केन विलियमसन का ऑफकोर्स थोड़ा सा रिकॉर्ड ठीक है। अगर मैं इनके बैटिंग एवरेज की बात करूं तो वो रहता है ट्वेंटी नाइन पॉइंट सेवन के समथिंग का, जो कि रोहित शर्मा से थोड़ा कम है, क्योंकि रोहित शर्मा not out एक आधी बार ज़्यादा रहे होंगे, ठीक है। और इनकी अगर मैं स्ट्राइक रेट की बात करूँ तो वो रहती है वन थर्टी सिक्स की, जो कि रोहित शर्मा के ऑलमोस्ट बराबर ही है, तो मतलब उसमें कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। उसके बाद दोस्तों अगर मैं बात करूं नंबर तीन पर, तो नंबर तीन पर यार अब न्यूजीलैंड के कप्तान आ गए तो विराट भाई को भी तो लाना बनता है। विराट कोहली आ जाते हैं नंबर तीन पर। अगर मैं इनके न्यूजीलैंड के अगेंस्ट रिकॉर्ड की बात करूं तो भाई इन्होंने खेले नाइन टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के मैच, जिसमें विराट कोहली ने बनाए हैं थ्री जीरो टू यानी कि तीन सौ दो रन। तो यहाँ पर भी देखा जाए तो विराट कोहली का रिकॉर्ड काफी सही है। इन्होंने दो मैच ज्यादा खेले हैं लेकिन बनाए कितने हैं, ट्वेंटी थ्री रन ज्यादा, है ना। तो मतलब विराट कोहली का रिकॉर्ड सही है। इनका जो बैटिंग एवरेज रहता है वो रहता है थर्टी सेवन पॉइंट सेवन के समथिंग का, जो कि काफी बेहतरीन है ऊपर वाले दोनों से तो। और इनकी जो स्ट्राइक रेट है वो भी इन दोनों से काफी सही रहती है, वन फोर्टी सिक्स की स्ट्राइक रेट न्यूजीलैंड के बॉलर्स के खिलाफ। उसके बाद जो है नंबर चार पर अगर दोस्तों मैं बात करूँ, देखो चार पांच बैट्समैन हैं जो कि अच्छे हैं, जिनका रिकॉर्ड अच्छा है। टिम सीफर्ट, ठीक है, ये आ जाते हैं अपने न्यूजीलैंड के बैट्समैन, मिडल ऑर्डर में बैटिंग करेंगे, अपनी स्मॉल लीग की टीम में नहीं रखूंगा, ग्रैंड लीग की टीम में आप ट्राई करना चाहो कर सकते हो। इन्होंने दोस्तों एट मैच खेले हैं टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के, जिसमें इन्होंने बनाए हैं टू एट्टी रन। तो चलो कोई बात नहीं, ठीक है रिकॉर्ड, ठीक है। इनकी अगर मैं एवरेज की बात करूँ तो वो रहता है फोर्टी सेवन के समथिंग का, फोर्टी सिक्स पॉइंट सेवन के समथिंग का, जो कि काफ़ी सही है। और इनकी अगर मैं स्ट्राइक रेट की बात करूँ तो वो रहती है one fifty eight, one fifty seven की, जो कि काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है। दोस्तों प्लेयर रिकॉर्ड में यार नंबर पाँच पर आ जाते हैं फिर अपने केएल राहुल। ये क्यों बचे हुए हैं, ये भी तो एक क्लास प्लेयर है, इनके बारे में भी बात करते हैं। अच्छा वीडियो पसंद आ रहा हो तो यार वीडियो को लाइक जरूर करना। देखो हक से लाइक करो, आज तो इंडिया का मैच है, इंडिया को जिताना है, सपोर्ट करो, ठीक है। बात करते हैं केएल राहुल की, तो भाई इन्होंने खेले हैं टोटल पांच मैच न्यूजीलैंड के अगेंस्ट टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के, जिसमें इन्होंने बनाए हैं टू ट्वेंटी फोर रन। अब इनका रिकॉर्ड काफ़ी सही है, काफ़ी ज़्यादा सही है। इनका जो बैटिंग एवरेज रहता है वो रहता है फिफ्टी सिक्स रन पर मैच का न्यूजीलैंड की टीम के अगेंस्ट, जो कि भाई सही में काफ़ी ज़्यादा सही है। और इनकी अगर मैं स्ट्राइक रेट की बात करूं तो वो भी डिसेंट है, वन फोर्टी फाइव की स्ट्राइक रेट। तो मतलब केएल राहुल आपकी टीम के लिए अच्छे पिक हो सकते हैं। पिछले मैच में आउट हो गए थे शाहीन अफरीदी की बॉल पे, हो सकता है इस बार नहीं हो, हो सकता है धो दें। केएल राहुल को अपन सब जानते हैं भाई धोने पे आता है, बहुत गजब धोता है। नंबर छह पर अगर मैं बात करूं तो इस बार आ जाते हैं एक बॉलर, भाई काफी सही रिकॉर्ड है इनका, न्यूजीलैंड के बॉलर हैं, इस शॉट ही इनका नाम है, ठीक है। और इनका रिकॉर्ड कैसा है वो आप जान के खुद हैरान रह जाओगे। इनको मतलब एक तरीके से इनसे खतरा है भारत की टीम को। इन्होंने जो ट्वेल्व मैच खेले हैं टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के, उसमें लिए हैं सेवनटीन विकेट। और अभी तो सिर्फ ये आपको विकेट दिख रहे हैं, जब मैं आपको प्लेयर बैटल बताऊंगा तब आपको और ज्यादा समझ में आएगा। इनका जो इकोनॉमी रेट रहता है वो भी इनके कंट्रोल में रहता है, सेवन पॉइंट फाइव थ्री के समथिंग का। नंबर सेवन पर अगर दोस्तों मैं बात करूँ तो वापस एक बॉलर आ जाते हैं और वापस एक न्यूजीलैंड के बॉलर आ जाते हैं मिच सेंटनर, ठीक है। मिच सेंटर एक ऑलराउंडर है जो कि बैटिंग भी कर सकते हैं अगर जरूरत पड़े। बाकी फिलहाल में अगर मैं इनकी बॉलिंग देखूं तो इन्होंने भी ट्वेल्व मैच खेले हैं, लेकिन इन्होंने लिए हैं ट्वेल्व विकेट।
एक विकेट पर मैच। इनकी जो इकोनॉमी रेट है वो 7.6 की मतलब कि कंट्रोल में रहती है। और आखिर में एक बॉलर और ऐड करूंगा जो कि है अपने इंडियन, जिनका नाम है जसप्रीत बुमराह, ठीक है। पिछले मैच में विकेट नहीं ले पाए, लेकिन इनका जो रिकॉर्ड है वो ठीक है, मतलब 9 मैच इन्होंने खेले हैं, 10 विकेट इन्होंने लिए हैं टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में न्यूजीलैंड के। इकोनॉमी रेट 6.26 की, जो कि काफी बेहतरीन है। दोस्तों वीडियो में आगे प्लेयर बैटल की बात करेंगे, लेकिन उससे पहले बात करेंगे हम गिव अवे की। तो देखो 1 लाख रुपए का जो फ्री गिव अवे है वो आप लोगों के लिए ऑलरेडी अपने टेलीग्राम चैनल पर पोस्ट कर दिया गया है, तो उसका तो आपको जरूर से फायदा उठा लेना है। जिसने अभी तक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया वो यार जरूर जाके कर लेना, क्योंकि फाइनल टीम भी आपको वहीं पर प्रोवाइड करवाई जाती है। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कॉमेंट बॉक्स में देखने को मिल जाएगी। अब बात करते हैं इस वीडियो के गिव अवे की। तो यार वीडियो की अगर मैं गिव अवे की बात करूँ तो आज वही बात है कि 3 सवाल मैं आपसे पूछूंगा, तीनों सवाल इसी मैच से रिलेटेड रहेंगे और तीनों सवालों का जवाब आपको कमेंट सेक्शन में देना है। लेकिन बात यह है कि अपने जो दो रूल है ना वो आपको ध्यान में रखने पड़ेंगे। एक, आप हमारे चैनल के सब्सक्राइबर होने चाहिए, अगर चैनल के सब्सक्राइबर हो तभी आपको गिव अवे के बाद फ़ोन पे, पेटीएम या गूगल पे से अमाउंट जो है वो ट्रांसफर किया जाएगा, अदरवाइज नहीं किया जा सकता। और जो दूसरा है वो आपको इस वीडियो को लाइक करना जरूरी है। लाइक के बारे में तो बोलना तो नहीं चाहिए, आपको खुद के मन से करना चाहिए लाइक तो, लेकिन फिर भी बोल देता हूँ ना, ये रूल है एक, सब्सक्राइब और लाइक, उसके बाद आप गिव अवे में पार्टिसिपेट कर सकते हो। तीनों सवाल की अगर मैं बात करूँ, सवाल नंबर पहला मैं आपसे अभी पूछ रहा हूँ, बचे हुए दो, दो सवाल हैं वो आपको आगे वीडियो में कहीं पर भी मिल सकते हैं। तो दोस्तों जो पहला सवाल है उसमें आपको बताना है कि भाई आज के मैच में टोटल विकेट कितने गिरेंगे, ठीक है। बस ये तो एकदम सिंपल सवाल है, ये तो एकदम कॉमन सवाल है, बचे हुए दो सवाल आपको आगे वीडियो में मिल जाएंगे। अब बात करते हैं दोस्तों हम कुछ काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर बैटल्स के बारे में, ठीक है। प्लेयर बैटल में सबसे पहले आ जाता है रोहित शर्मा और टीम सऊदी का प्लेयर बैटल, ठीक है। रोहित शर्मा और टीम सऊदी का क्या सीन चलता है मैं आपको बता दूं। रोहित शर्मा ने टीम सऊदी की टोटल टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में 52 बॉल्स का सामना किया है, जिसमें रोहित शर्मा ने बनाया है 58 रन, जो कि काफ़ी नहीं है यार। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में अराउंड 100 की स्ट्राइक रेट ज़्यादा नहीं होती है, ठीक है। साथ ही साथ इन्होंने अपना जो विकेट है वो दो बार गवा दिया टीम सऊदी को, तो ध्यान रखें रोहित शर्मा को थोड़ी प्रॉब्लम टीम सऊदी क्रिएट कर सकते हैं। उसके बाद अगर दोस्तों मैं बात करूँ के एल राहुल और ईश सोढी की, मैंने आपको बताया ना ईश सोढी एक काफी इंपॉर्टेंट गेंदबाज हैं, जो इंडियन बैट्समैन है के एल राहुल उनको परेशान किया है, जो इंडियन बैट्समैन है विराट कोहली उनको परेशान किया है, और हार्दिक पांड्या को तो भाई क्या ही परेशान किया है आपको वीडियो में पता चलेगा, ठीक है। के एल राहुल की अगर मैं बात करूं तो भाई के एल राहुल ने ईश सोढी की खेली है 37 बॉल, जिसमें इन्होंने बनाए हैं 34 रन, जो कि 100 से भी नीचे की स्ट्राइक रेट के साथ काम हो गया। साथ ही साथ इन्होंने अपना जो विकेट है वो दो बार ईश सोढी को गवा दिया है, मतलब कि काफी ज्यादा स्ट्रगल ईश सोढी के साथ ये के एल राहुल करते हुए दिखता है। उसके बाद किंग कोहली और ईश सोढी की अगर मैं बात करूं, विराट कोहली की अगर मैं बात करूं तो भाई इन्होंने भी 31 बॉल खेली है ईश सोढी की, जिसमें इन्होंने बनाए हैं 39 रन और साथ ही साथ अपना जो विकेट है वो दो बार गवा दिया है इन्होंने भी ईश सोढी को, तो मतलब विराट कोहली को भी परेशान कर सकते हैं ईश सोढी। ध्यान रखें दोस्तों, ईश सोढ़ी जो है आपको पावर प्ले में बॉलिंग करते हुए दिख सकते हैं के राहुल को परेशान करने के लिए और फिर विराट कोहली को परेशान करने के लिए। और दोस्तों मैं आपको बताऊं अगर हार्दिक पांड्या का, तो यार हार्दिक पांड्या तो ऑलरेडी आउट ऑफ फॉर्म चल रहे हैं, ऊपर से ईश सोढ़ी ने इनको परेशान किया हुआ है और काफी ज्यादा परेशान किया हुआ है। देखो मैं आपको बता दूं ट्वेल्व बॉल जो हार्दिक पांड्या ने खेली है ईश सोढ़ी की, उसमें बनाए हैं मात्र छह रन, मतलब कि फिफ्टी की स्ट्राइक रेट हो गई टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में, क्या है भाई ये। लेकिन साथ ही साथ इंटरेस्टिंग बात यह कि इन्हीं ट्वेल्व बॉल में तीन बार अपना विकेट हार्दिक पांड्या गवा चुके हैं ईश सोढ़ी का। ये काफी इंपॉर्टेंट प्लेयर बैटल है, मेरे को लगता है हार्दिक पांड्या जाएंगे ईश सोढ़ी के साथ। आगे बढ़ने पर दोस्तों प्लेयर बैटल में ही अपने पास तीन प्लेयर बैटल और आते हैं, जिसमें सबसे पहला आता है रोहित शर्मा और ट्रेंट बोल्ट का। देखो रोहित शर्मा का मैंने आपको बताया टीम सऊदी के साथ, रोहित शर्मा का ही मैं आपको बता रहा हूँ ट्रेंट बोल्ट के साथ। दोनों के दोनों रोहित शर्मा को परेशान करते हैं और कोई एक ना एक मेरे को लगता है कि विकेट लेकर जा सकता है। देखो अच्छे खासे चांसेस हैं। अगर मैं बात करूँ, हालांकि रोहित शर्मा का न्यूजीलैंड के अगेंस्ट रिकॉर्ड अच्छा है, वो भी मैंने आप, आपको बता दिया है। अगर मैं रोहित शर्मा और ट्रेंट बोल्ट की बात करूं तो भाई रोहित शर्मा ने ट्रेंट बोल्ट की खेली है टोटल इलेवन बॉल, जिसमें इन्होंने बनाए हैं ओनली फिफ्टीन रन। तो चलो कोई बात नहीं, यहाँ तो मान लेते हैं कि चलो एडजस्ट कर लिया, लेकिन यहाँ पर एडजस्ट नहीं किया क्योंकि दो बार अपना विकेट इन्हीं इलेवन बॉल में रोहित शर्मा गवा चुके हैं ट्रेंट बोल्ट को। उसके बाद दोस्तों फाइनली एक न्यूजीलैंड के अगेंस्ट आता है प्लेयर बैटल मार्टिन गुप्तिल और जसप्रीत बुमराह का। ठीक है, जसप्रीत बुमराह का मैंने आपको बताया कि रिकॉर्ड अच्छा है बॉलिंग करते हुए, साथ ही साथ अब रिकॉर्ड कितना अच्छा है ये देख लो। मार्टिन गुप्तिल ने इनकी खेली है टोटल ट्वेंटी सेवन बॉल, जिसमें मार्टिन ने बनाए हैं अराउंड ट्वेंटी एट रन, मतलब कि जो कि हंड्रेड की स्ट्राइक रेट हो गई। साथ ही साथ अपना जो विकेट है वो दो बार मार्टिन गुप्तिल जसप्रीत बुमराह को गवा चुके हैं। तो जसप्रीत बुमराह को पावर प्ले के अंदर दो ओवर आराम से फिकवा सकते हैं विराट कोहली, जनरली नहीं फिकाते हैं लेकिन फिकवा सकते हैं इस बार। ठीक है, मार्टिन गुप्तिल और भुवनेश्वर कुमार, जो कि भुवनेश्वर कुमार वापस पावर प्ले में बॉलिंग करेंगे। इनकी अगर मैं रिकॉर्ड की बात करूँ तो भाई मार्टिन गुप्तिल ने खेली है थर्टीन बॉल, जिसमें इन्होंने बनाए हैं मात्र छह रन, मतलब कि फिफ्टी से भी नीचे की हो गई है स्ट्राइक रेट। साथ ही साथ अपना जो विकेट है वो एक बार भुवनेश्वर कुमार को भी गुप्तिल गंवा चुके हैं। तो दोस्तों ये तो हो गए सारे के सारे प्लेयर बैटल, और सारे के सारे जो प्लेयर बैटल है ना वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको अपने दिमाग में रखना है जब आप अपनी टीम बनाओ, चाहे वो स्मॉल लीग की हो चाहे वो ग्रैंड लीग की हो। फिलहाल एक काम करते हैं, हम चलते हैं अपने प्लेइंग इलेवन के ऊपर और मैं आपको उनके सारे रिकॉर्ड भी बता देता हूँ।
बात करते हैं दोस्तों अगर हम प्लेइंग इलेवन के सारे रिकॉर्ड के बारे में, तो इंडिया के जो प्लेयर हैं वो आपको अभी अपनी स्क्रीन के ऊपर दिख पा रहे होंगे, ठीक है। इसमें रोहित शर्मा और केएल राहुल आपको एक बार वापस ओपनिंग करते हुए दिख जाएंगे और इन दोनों का देखो आप रिकॉर्ड देख सकते हो आराम से कि टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में कैसा परफॉर्म किया है। ये सारे प्लेयर का रिकॉर्ड है, ठीक है। एक सौ ग्यारह मैच रोहित शर्मा ने खेले हैं, फोर्टी नाइन मैच केएल राहुल ने खेले हैं, है ना, टू जीरो सेवन, दो सौ सात मैच विराट कोहली ने खेले हैं। तो ये सब आप देख सकते हो अपनी स्क्रीन के ऊपर। और जो इनकी रिसेंट परफॉर्मेंस है, जो पिछले मैच में परफॉर्मेंस आई थी, विराट सॉरी रोहित शर्मा डक पर आउट होकर चले गए थे, केएल राहुल तीन पर गए थे, फिर विराट कोहली ने पारी को संभाला था, फिफ्टी सेवन रन बनाए थे, फिर सूर्य कुमार यादव ग्यारह रन पे चले गए थे, ऋषभ पंत भी ठीक खेले थे, थर्टी नाइन की पारी खेली थी, ठीक है। ये पाकिस्तान के अगेंस्ट जो इन्होंने पारी खेली थी ना एक हफ्ते पहले, वो चीज़ है, ठीक है। तो आप आराम से इनके सारे रिकॉर्ड देख सकते हो, मैं तो क्या ही बताऊंगा, आपकी सारी स्क्रीन के सामने है। इस मैच में बस इतना बता सकता हूँ कि केएल राहुल ठीक परफॉर्मेंस कर सकते हैं, पिछली बार की तरह जल्दी आउट होने की वो कोई ज़रूरत नहीं रहेगी उनके, तो मतलब बॉल ही अलग ही थी मतलब शाहीन अफरीदी की। उसके अलावा विराट कोहली तो परफॉर्म कर ही सकते हैं यार, थोड़ा सा अच्छा कर सकते हैं। सूर्य कुमार यादव भी पावर हिटर है, लेकिन देखते हैं अंडर प्रेशर कैसा परफॉर्म करते हैं। और ऋषभ पंत तो ऋषभ पंत है, इनके बारे में तो क्या ही बताऊँ, ठीक है। ये सारे आप देख लो। अच्छा, अपन बाकी Players के भी बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपसे पूछ लेता हूँ अपने गिव अवे का दूसरा सवाल। उसमें आपको बताना है कि जो इंडिया के ये टॉप थ्री हैं, रोहित शर्मा, के एल राहुल और विराट कोहली, ये तीनों के तीनों मिलकर टोटल कितना स्कोर करेंगे इस मैच में, ठीक है। और ये वाला जो स्कोर है ये आप मेरे को आसान, आसानी से दो के डिफरेंस में बता सकते हो, ठीक है। आपके लिए मैंने सवाल पूछा और उसी सवाल को मैंने आसान कर दिया, ठीक है। दो के डिफरेंस में कैसे बता सकते हो कि जैसे मान लो आपको लगता है कि 55 बना सकते हैं, तो 54 से 56, 55 टू 57 और 53 टू 55, ये तीनों के तीनों आंसर करेक्ट माने जाएंगे, ठीक है। ये दो के डिफरेंस में आप बता सकते हो। उसके बाद दोस्तों नंबर छः पर अगर मैं बात करूँ तो फिर आ जाते हैं हार्दिक हिमांशु पांड्या। इनकी अगर दोस्तों मैं बात करूँ तो यार पिछले मैच में आपने देखा होगा ग्यारह रन बना के चले गए थे और एक शॉट मारते टाइम नहीं सॉरी रन लेते टाइम इनके शोल्डर में भी इंजरी आई थी, लेकिन वही बात है विराट कोहली ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि एकदम तैयार है। साथ ही साथ विराट सॉरी हार्दिक पांड्या जो है ना वो नेट्स में बॉलिंग करते हुए भी देखे गए हैं, तो देख सकते हैं इस मैच में आप एक आधा ओवर फेंकते हुए, बाकी चांसेस कम है यार बॉलिंग देंगे इस क्रूशियल मैच में हार्दिक पांड्या को। उसके बाद अगर दोस्तों मैं बात करूँ सर जडेजा की, तो यार इन्होंने भी पिछले मैच में मात्र तेरह रन बनाए और बॉलिंग के साथ खैर विकेट तो किसी ने नहीं लिया, ठीक है। पाकिस्तान ने दस विकेट के डिफरेंस से हराया था अपने को, जो कि काफ़ी बुरा लगता है बोलने में, लेकिन क्या ही करे, बोलना पड़ता है क्योंकि ये फैक्ट है, ठीक है। उसके अलावा वरुण चक्रवर्ती तीन मैच खेले, इनका तो देखो ये रिकॉर्ड ही देख लो, टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में वरुण चक्रवर्ती की इकोनॉमी रेट काफ़ी सही रहती है, इनमें तो सबसे सही रहती है। उसके अलावा भुवनेश्वर कुमार हैं, अभी रिसेंटली अच्छी फॉर्म में नहीं चल रहे हैं, मोहम्मद शमी हैं जिनकी इकोनॉमी रेट काफ़ी ज़्यादा हाई है, और फिर जसप्रीत बुमराह तो है ही है, ठीक है। फिलहाल हम बात कर लेते हैं अपने न्यूजीलैंड के Players के बारे में। बात करूं दोस्तों अगर मैं न्यूजीलैंड के Players के बारे में, तो सबसे ऊपर ही आपको देखने को मिल जाएंगे मार्टिन गुप्टिल और डेरियल मिचेल, ठीक है। डेरियल मिचेल एक ऑलराउंडर हैं जो कि बॉलिंग भी करवा सकते हैं, लेकिन मेरे को नहीं लगता कि इनको भी बॉलिंग दी जाएगी इतने क्रूशियल मैच में, ठीक है। वही बात आ जाती है। बाकी ओपनिंग करते हुए आपको दिख सकते हैं, और मार्टिन गुप्टिल ने एक सौ तीन रन, एक सौ तीन मैच खेले में, पिछले मैच में सत्रह रनों की पारी खेली थी। इस मैच में इनको खतरा रहेगा जसप्रीत बुमराह और भुवनेश्वर कुमार के साथ। मिचेल की अगर मैं बात करूँ, पिछले मैच में ग्यारह रन की पारी खेली थी। केन विलियमसन एक बार कप्तानी वापस खेल सकते हैं पारी, क्योंकि इंडिया के अगेंस्ट ठीक ठाक रिकॉर्ड होल्ड करते हैं। साथ ही साथ पिछले मैच में 25 रन की एक स्लो पारी खेली थी, लेकिन खेली थी, ठीक है। उसके बाद Jimmy Neesham batting plus bowling के साथ पॉइंट देने की काबिलियत रखते हैं, बॉलिंग के साथ तो दे सकते हैं यार, बैटिंग उनकी मतलब रिसेंट फॉर्म उतनी गजब की है नहीं। नंबर चार पर खेलेंगे, इसका मतलब है कि टीम में लेना है। उसके बाद डिवन कॉनवे काफ़ी गजब के बैट्समैन, काफ़ी गजब के बैट्समैन, मतलब प्रतिभाशाली बैट्समैन जिसे कहते हैं ना, एक स्टार बल्लेबाज न्यूजीलैंड की टीम के उभर के आए हैं। टेस्ट क्रिकेट में भी काफ़ी गजब की परफॉर्मेंस थी, ओडीआई में भी काफ़ी गजब की परफॉर्मेंस रखने की काबिलियत रखते हैं। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में भी फिफ्टी फाइव पॉइंट फाइव का बैटिंग एवरेज आप देख पा रहे होगे। फिफ्टीन मैच खेले हैं, पाँच सौ रन बना दिए हैं टोटल, और फिफ्टी फाइव के समथिंग का एवरेज है, जो कि काफ़ी भयंकर है।
उसके बाद दोस्तों अगर मैं बात करूँ ग्लेन फिलिप के बारे में, तो यार फिलिप ने भी पिछले मैच में खेला था, तेरह रन बनाए थे, एक पावर हिटर है, मिडिल ऑर्डर को संभाल सकते हैं। बस ये बात है कि फिलिप संभाल सकते हैं, हार्दिक पांड्या भी उतनी अच्छी फॉर्म में नहीं चल रहे, बाकी दोनों का रोल सेम है, ठीक है। उसके अलावा सीफर्ट की अगर मैं बात करूँ, क्योंकि फिलिप भी बॉलिंग कर सकते हैं, ध्यान रखें एक ऑलराउंडर की तरह साबित हो सकते हैं। टीम सीफर्ट का मैंने आपको रिकॉर्ड बता ही दिया इंडिया के अगेंस्ट कैसा है, बाकी पिछले मैच में आठ रनों की पारी अपनी टीम के लिए खेली थी। उसके अलावा मिच सेंटन, ईश सोढ़ी, टिम साउदी और ट्रेंट बोल्ट, इन चारों को मैं एज ए बॉलर कंसीडर कर रहा हूँ इस मैच में। और इस मैच, पिछले मैच की अगर आप परफॉर्मेंस देखोगे तो ईश सोढ़ी की जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी काबिल तारीफ आई। साथ ही साथ ईश सोढ़ी का जो रिकॉर्ड है इंडिया के अगेंस्ट वो काफ़ी काफ़ी भयंकर है, काफ़ी शानदार है। तो देख सकते हो आप इस स्टोरी को अच्छी परफॉर्मेंस करते हुए। हालांकि मैं चाहूँगा नहीं, दिल से अगर बताऊँ तो नहीं चाहूँगा कि इनमें से कोई भी अच्छी परफॉर्मेंस करे। मैं तो बोलूँगा अरे भाई ठुको तुम लोग, मैं तो बोलूँगा ठुको, बाकी देखते हैं क्या होता है यार, वो तो मैच के ऊपर डिपेंड करता है ना, मेरे बोलने से कुछ नहीं हो सकता। इन सब का रिकॉर्ड आप देख सकते हो, आ, सारा रिकॉर्ड आपकी स्क्रीन के ऊपर है, स्क्रीनशॉट वगैरह लेना चाहो ले सकते हो। अच्छा मैं आपसे पूछ लेता हूँ अपने गिव अवे का और तीसरा और आखिरी सवाल, उसमें आपको बताना है कि जो न्यूजीलैंड है, न्यूजीलैंड की टीम है, उसका टोटल स्कोर इस मैच में कितना रहेगा, और ये वाला जो स्कोर है वो आप मेरे को पाँच के डिफरेंस में हमेशा की तरह बता सकते हो, ठीक है। ये आपके लिए सवाल आसान कर दिया, हो गया अपने सवाल। फिलहाल हम बात करते हैं अपनी टीम के ऊपर। अच्छा दोस्तों बात कर लेते हैं देखो हम अपनी इस मैच की टीम के बारे में। तो आगे दोस्तों मैं आपको अपनी टीम तो बना के दिखा दूंगा, ठीक है, डिफरेंट कॉम्बिनेशन भी बना के दिखा दूंगा, ठीक है। मैं आपको ट्रम्प Players के बारे में बता दूंगा जो आपकी आपको अपनी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों में हेल्प करेंगे, वो भी ठीक है। लेकिन जो मैं आपको नहीं बता सकता वो ये है कि ये अपनी फाइनल टीम नहीं है, इतना मैं आपको बता सकता हूँ। फाइनल टीम नहीं रहेगी क्योंकि अपने पास जैसा कि मैंने आपको बताया ना, जब तक टॉस नहीं हो जाता तब तक नई नई अपडेट आती रहती है और उन्हीं अपडेट की वजह से अपनी टीम में चेंजेज हो सकते हैं। तो दोस्तों यार अपनी टीम में जो भी चेंजेज होंगे, जो भी अपडेट होंगे, वो सारे करके अपनी जो फाइनल टीम होगी वो आपको प्रोवाइड करवाई जाएगी हमारे टेलीग्राम चैनल Fantasy Support पर, जिसकी जो फ्री ज्वाइनिंग लिंक है वो मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में दे रखी है। हमारे साथ दोस्तों ऑलरेडी यहाँ पर टू लाख फोर्टीन थाउजेंड से भी ज़्यादा लोग हमसे जुड़े हुए हैं और डेली हमारी टीम्स का फ्री में फ़ायदा उठा के अच्छी खासी विनिंग कर रहे हैं। आप लोगों के लिए ऑलरेडी यहाँ पर एक लाख का रुपये, एक लाख रुपए का गिव अवे पोस्ट कर दिया गया, जिसका आप जाके फ्री का फ़ायदा उठा सकते हो आज वाले इस मैच के ऊपर, ठीक है। तो आपको अपने टेलीग्राम चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लेना है क्योंकि गिव अवे नहीं चाहिए कोई बात नहीं, लेकिन फाइनल टीम जो है आपको यहीं पर प्रोवाइड करवाई जाएगी। बात कर लेते हैं दोस्तों हम अपनी टीम के बारे में। तो यार देखो विकेट कीपर सेक्शन में आपके पास एक तो ऋषभ पंत का ऑप्शन है, एक है ग्लेन फिलिप का और एक है टीम सीफर्ट का। तो किन्हें अपनी टीम में ट्राई करोगे? मैं आपको बता दूं, ऋषभ पंत करेंगे नंबर चार पर बैटिंग, ग्लेन फिलिप करेंगे अराउंड सॉरी ऋषभ पंत करेंगे नंबर पाँच पर बैटिंग, ग्लेन फिलिप करेंगे नंबर छः पर और टीम सीफर्ट करेंगे नंबर सात पर अपनी अपनी रेस्पेक्टिव टीम के लिए। फिलहाल के लिए मैं अपनी टीम में ऋषभ पंत को रखूंगा, मेरे अंदर कोई भी डाउट नहीं है, मेरे दिमाग में कोई भी डाउट नहीं है, ठीक है। बैटिंग सेक्शन की अगर मैं बात करूँ, विराट कोहली का ऑप्शन आ जाता है उभरते ही, तो विराट कोहली को तो अपनी टीम में ट्राई करना ही करना है। उसके नीचे केन विलियमसन जो कि न्यूजीलैंड की टीम के कप्तान है, जो कि अच्छी परफॉर्मेंस कर सकते हैं अपनी टीम के लिए जब जरूरत पड़े, अंडर प्रेशर अच्छा खेलते हैं, तो भाई केन विलियमसन को भी मैंने अपनी टीम में ट्राई कर लिया। मार्टिन गुप्तिल का ऑप्शन आता है, जिन्हें मैं अपनी टीम में ट्राई नहीं करूंगा क्योंकि भाई भुवनेश्वर कुमार और जसप्रीत बुमराह ये दोनों के दोनों इनके सर पर मंडरा रहे होंगे।
उसके नीचे दोस्तों अपने पास ऑप्शन आ जाता है रोहित शर्मा का, हिटमैन का। इनको भी खतरा है भाई, टीम सऊदी से खतरा है, इनको ट्रेंट बोल्ट के साथ खतरा है। एक स्मार्ट डिसीजन चाहिए तो हो सकता है आप रोहित शर्मा को ड्रॉप करके चलो। बाकी अगर देखो देखो मेरी टीम तो इंडिया के सपोर्ट में बनेगी तो मैं तो हो सकता है रोहित शर्मा को अपनी टीम में उठाऊंगा, लेकिन एक काम करते हैं, रोहित शर्मा के बारे में बात ही बाद में कर लेंगे, ठीक है। सबसे पहले आते हैं के एल राहुल के ऊपर। तो के एल राहुल को मैं अपनी टीम में ज़रूर उठाऊंगा। बंदे ने आईपीएल में कर परफॉर्मेंस की, बंदा अच्छा फॉर्म में है, बस एक पिछले मैच में अच्छी परफॉर्मेंस नहीं आई, उसके चलते हम के एल राहुल को ड्रॉप नहीं करेंगे। फिर डी वन कॉनवे, जो कि मैंने आपको बताया एक राइजिंग स्टार जो है न्यूजीलैंड के हैं, तो डी वन कॉनवे को भी मैं अपनी टीम में उठाऊंगा। आप चाहो सूर्य कुमार यादव के साथ भी जा सकते हो डी वन कॉनवे की जगह, लेकिन मैं जाऊंगा डी वन कॉनवे के साथ, ठीक है। उसके अलावा ऑलराउंडर सेक्शन में आते हैं जिमी नीशम, मैंने आपको बताया नंबर चार पर बैटिंग है प्लस बॉलिंग भी है, तो जिमी नीशम को तो अपनी टीम में ट्राई करना बनता ही बनता है। डेरिल मिचेल का आपको देखो स्मॉली की टीम में हम ट्राई नहीं करेंगे, बाकी मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि ग्रैंड लीग की कुछ टीम में, तीन चार टीम में आप डेरिल मिचेल को अपनी टीम में जगह जरूर दें, ठीक है। उसके नीचे मिच सेंटन का ऑप्शन है, जिन्हें अपनी टीम में ट्राई नहीं कर रहा। रविंद्र जडेजा बैटिंग प्लस बॉलिंग के साथ पॉइंट देने की काबिलियत रखती हैं। बैटिंग में लास्ट ओवर में भी आके अच्छी परफॉर्मेंस कर सकते हैं, बॉलिंग में पूरे चार ओवर I think इनको दिया जाएंगे, रखना चाहो अपनी टीम में रख सकते हो। जैसे मैंने आपको रोहित शर्मा के बारे में बोला कि उनके बारे में बाद में बात करेंगे, वैसे ही रविंद्र जडेजा के बारे में बोलूँगा कि इनके बारे में भी हम बाद में बात करेंगे। रुको मैं आपको बताता हूँ कब बात करेंगे, एक सेकंड रुको, है ना। हार्दिक पांड्या अपनी टीम में नहीं रख रहे, रवि अश्विन, अक्षर पटेल, टोडेसल कोई खेलेगा नहीं, ठीक है। बॉलिंग सेक्शन में आते हैं तो ट्रेंट बोल्ट अप फ्रंट अपनी टीम में रखूंगा, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है। जसप्रीत बुमराह अप फ्रंट, इनको भी अपनी टीम में रखूंगा, इसमें भी मेरे को कोई डाउट नहीं है, ठीक है। फिर नीचे आने पर ईश सोढ़ी अपने पास ऑप्शन आया, लोकी फर्गूसन का मैंने आपको बता दिया है, शायद पिछले मैच में बताया था, लोकी फर्गूसन टूर्नामेंट के बाहर है, अभी खेलते हुए नहीं दिखेंगे। और ईश सोढ़ी की अगर मैं बात करूँ तो यार बहुत कम लोग रखेंगे अपनी टीम में, लेकिन मैं भी अपनी टीम में रखूंगा। ईश सोढ़ी का जो रिकॉर्ड है वो इंडिया के अगेंस्ट काफ़ी बेहतरीन है। देखो ईश सोढ़ी को मैंने अपनी टीम में उठा लिया, एक डेमो टीम बना के दिखा रहा हूँ मैं आपको। उसके नीचे टीम सऊदी का ऑप्शन है, जिन्हें अपनी टीम में नहीं रख रहा, भुवनेश्वर कुमार नहीं रख रहा, मोहम्मद शमी को अपनी टीम में मैं रखूंगा जो कि विकेट निकाल सकते हैं, और मैं चाहूंगा कि भाई मोहम्मद शमी निकाले। देखो मैंने अपनी टीम में रख लिया है ईश सोढ़ी को, मैंने अपनी टीम में रख लिया है ट्रेंट बोल्ट को, लेकिन मैं जो मन की अगर मैं बात करूँ, दिल की अगर मैं बात करूँ, तो फिर मैं चाहूँगा कि ये दोनों ठुके, है ना। वो तो यार देखो बात है, ये इंडियन है तो इंडिया को सपोर्ट करेंगे ही करेंगे। एक बार ये देखो अपनी टीम, है ना। हालांकि कुछ इंडियन है मेरे दिमाग में, मेरे में सुनने में आया, जो अनशंट लोग हैं जो इंडिया को सपोर्ट नहीं कर रहे थे, जो पाकिस्तान को सपोर्ट कर रहे थे, भाई क्या ही चीज़ हो आप लोग, मतलब क्या ही बताऊँ यार। खैर बात करते हैं देखो हम इधर, तो ये दस प्लेयर अपन ने अपनी टीम में सेलेक्ट कर लिया, एक प्लेयर बचा हुआ है, क्रेडिट का कोई ऐसा इशू आएगा नहीं इधर। तो देख लो यार, जिसको भी आप अपनी टीम में उठाना चाहो, आपके पास ऑप्शन मैं आपको बता देता हूँ। आपके पास एक तो वरुण चक्रवर्ती का ऑप्शन है जो कि मिस्ट्री स्पिनर के नाम से जाने जा रहे हैं फिलहाल के लिए इंडियन टीम के लिए। दूसरे नंबर पर अगर मैं बात बताऊं तो आपके पास रविंद्र जडेजा का ऑप्शन है जो भी अपने पूरे चार ओवर करेंगे, लेकिन साथ एडवांटेज ये है कि ये बैटिंग भी कर सकते हैं, बैटिंग के साथ भी आपको पॉइंट दे सकते हैं। उसके अलावा बैटिंग सेक्शन में फिर आपके पास अगर प्योर बैट्समैन चाहिए तो फिर रोहित शर्मा कहाँ गए, ये रहे, ठीक है। रोहित शर्मा भी एक अच्छे चॉइस है। ये तीन कॉम्बिनेशन आपके बन जाते हैं, तीनों कॉम्बिनेशन अच्छे हैं, जिसके साथ भी जाना चाहो जा सकते हो। फिलहाल के लिए मैं जा रहा हूँ देखो अपने ऑलराउंडर सेक्शन से रविंद्र जडेजा के साथ।
बाकी जैसा कि मैंने आपको बताया ये तो एक डेमो टीम है भाई, फाइनल टीम आपको प्रोवाइड करवा जाएगी अपने टेलीग्राम चैनल पर टॉस के बाद, तो वो आप ज़रूर से देख लेना, एक बार अपडेट ज़रूर ले लेना, ठीक है। कैप्टन और वाइस कैप्टन की अगर मैं इन्हीं प्लेयर में बात करूँ तो यार आपके पास वैसे गिने चुने ऑप्शन ज़्यादा है नहीं। बाकी मैं आपको बता दूँ ग्रैंड लीग के लिए कॉनवे एक काफ़ी सही चॉइस है। उसके अलावा के एल राहुल हो गए, विराट कोहली हो गए, केन केन विलियमसन को मैं शायद नहीं बनाऊंगा, ठीक है। उसके अलावा आप एक रिस्की चॉइस जिमी नीशम भी अगर बनाना चाहो। बाकी दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अपनी टीम में जो भी अपडेट होंगे और कैप्टन और वाइस कैप्टन में भी अपडेट होंगे टॉस के बाद मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। ये फाइनल टीम और फाइनल अपडेट सारी आपको टेलीग्राम चैनल पर, ठीक है। दोस्तों इस वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा, अपना ध्यान रखिएगा।